फ्रेंड्स नमस्ते, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। देखिए आज ना हम ये साड़ी का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे साड़ी में से लेस निकाल रही हूँ, उसे अलग कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो बॉर्डर है बड़ा सा, उसका भी हम यूज़ करेंगे। और सबसे पहले मैं बनाने वाली हूँ सोफे के, ये जो सोफ़ा है उसके कवर बनाने वाली हूँ। तो अगर आपको नाप लेना है तो आप इस तरीके से नाप ले लीजिए। तो मैं डायरेक्टली साड़ी से ही नाप लेके इसका नाप से कट करूँगी, हमें जितना ज़रूरत है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे इस साइड से मैंने देखिए इतना अंदर की ओर डालने के लिए रखा है और फिर यहाँ से हमें नाप लेना है। देखिए इस तरीके से। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगी, यहाँ पे फिनिश हो रहा है जहाँ पे कॉर्नर पे, वहाँ पे अच्छे से हम फैला लेंगे। बहुत ही इजी आसान है। और ये जो साड़ी थी मेरी सासू माँ की थी, उसे थोड़ी सी छोटी पड़ रही थी तो उसने बोला रीयूज़ कर लीजिए। तो ये देखिए इस तरीके से मैं यहाँ से मार्जिन का एक्स्ट्रा रख के कट करूँगी जितनी ज़रूरत है। तो हम अंदर की ओर जो हमें डालना है वो भी, अब हमें पीछे की ओर भी खोसना होता है ना, उसको भी हमें, तो वहाँ पे भी मैं पहले नाप ले लूँगी। तो इसको पहले मैंने अलग कर लिया जितना चाहिए था वो, और पीछे की ओर जितना हमें डालना है, इसे दबाना है, वो भी मैं नाप ले ले लूँगी। तो जो क्या करूँगी कि जो एक्स्ट्रा है ना, देखिए इस तरीके से मैंने इतना मुझे डालना था, नीचे मैंने आपको बताया, उतना नाप लेके जो एक्स्ट्रा है वो कट कर लेंगे। और दोस्तों मैं जो ये तरीका आपको बताने वाली हूँ उससे बहुत ही प्यारा प्यारा सा टेबल रनर या फिर बेड रनर भी अच्छे से बन जाता है। तो देखिए ये मैंने इसी का नाप लिया, एक्स्ट्रा था वो अंदर हम दबा देंगे, और क्योंकि बार बार निकल जाता है तो दबाने के लिए भी आपको थोड़ा ज़्यादा ही एक्स्ट्रा रखना है। तो इस साइड का जो नाप है वो मैंने ले लिया और अब दूसरी साइड का भी मैं ले लूँगी। और आपको मैं बता दूँ जो कॉर्नर है, ये देखिए दूसरी साइड का उसी तरीके से मैंने कट कर लिया है। और ये जो कॉर्नर है मैंने उसका पूरा स्क्वायर कट किया है, मैं आपको दिखाती हूँ कैसे। तो ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक जो कॉर्नर है, ट्रायंगल है, वहाँ पे मैंने ऐसे कट किया है। और पीछे की ओर है ना, ये पूरा अंदर दब जाता है, अंदर चला जाता है। तो मैंने वो है ना शेप नहीं दिया है एक्स्ट्रा, और उसे मैं अंदर जाएगा वो निकलेगा भी नहीं। अब हमने ये नाप लेके कट कर लिया और इस लेस का भी हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, ये साड़ी के जो हमने नाप लेके कट किए थे उसी के नाप से मैंने नॉन वन और फॉर्म कट किया है। देखिए इस तरीके से उसी के नाप से कट किया है। और हाँ दोस्तों देखिए ऐसे मैं इसमें सीधी सीधी लाइनें करूँगी इस तरीके से। फिर आ, फिर क्विल्ट कर लेंगे हम इसमें। और हाँ दोस्तों, अगर आपके पास नॉन वन नहीं है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपके पास जो पुराने बेडशीट होते हैं वो ले लीजिए, इसी के नाप से कट कर लीजिए, कोई भी मोटा कपड़ा ले लीजिए और इस तरीके से क्विल्ट कर लीजिए। इसमें मैंने फॉर्म डाला हुआ है, देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ क्विल्ट मैं कैसे कर रही हूँ। तो इस तरीके से आपको करना है जिससे फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी और हाथ को आप ऐसे दबा फैलाते जाइए जिससे इसमें सलवटें नहीं रहेंगी। और देखिए मैंने पहले पूरे का पूरा स्टिच करके जोड़ा नहीं है, एक साइड से मैंने सीधी लाइनें करना स्टार्ट किया है, तो वैसे ही आपको करना है, इससे सलवटें नहीं आती और फिनिशिंग अच्छे से आती है। देखिए मैंने इसमें आड़ी और सीधी दोनों लाइनें कर दूंगी और क्विल्ट कर लूँगी इस तरीके से, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। और आप ऐसा मत सोचिएगा कि मेरा मशीन अच्छा है तो इसमें होगा और आपके में नहीं होगा, नहीं, आपकी सिंपल मशीन में भी देखिए ऐसे क्विल्ट हो जाएगा। आप देख सकते हो मैंने तीनों पार्ट थे जो हमने कट किए थे उसे क्विल्ट कर लिया है और बहुत ही प्यारा फिनिशिंग से हो गया। अब हम ना एक साइड यहाँ पे लेस अटैच करेंगे और साइड में जहाँ पे फोल्ड कर लेना है हम सारी जो किनारे है वहाँ पे, और ऐसे हमें लेस अटैच करना है। आप देख लीजिए नीचे से, और देखिए लेस हमारी अटैच हो गई है, आप देख सकते हो पूरी लेस मैंने अटैच कर ली है। और ये जो बचा था ना छोटा टुकड़ा, उसमें से मैंने टेबल रनर बना दिया और जो लेस बची थी उसको कट करके, और अब मैं आपको लगा के दिखाती हूँ कैसे है। तो देखिए मैंने एक्स्ट्रा जो इस तरीके से हम डाल देंगे, आपको तो पता ही मैंने एक्स्ट्रा जो रखा था इस तरीके से अच्छे से आ जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए ऐसे दबाते जाना है। आपका कोई भी स्टाइल का सोफ़ा हो, ऐसा नहीं है ये एल है तो आपको ऐसा ही चाहिए। मैंने यहाँ पे अंदर की ओर डाल दिया और ये कॉर्नर का मैंने अलग कट किया था, जैसे मैंने कॉर्नर इस तरीके से अंदर की ओर डाल दीजिए। देखिए ऐसे, और फिर मैंने ये सोफे को पुश कर दिया था। देखिए दोनों साइड मैंने अटैच कर दिया और वो छोटे छोटे ट्रायंगल के शेप के जो पिलो है वो भी मैंने इसी लेस से बनाए हैं। तो आपको कैसा लगा ज़रूर से बताना।
तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो था साड़ी के ऊपर रीयूज, और मैंने इसमें से और भी बहुत कुछ बनाया है, जैसे साड़ी ऑर्गेनाइजर, साड़ी जो रखने का कवर होता है वो भी बड़ा सा बनाया था। और अभी देखिए मैंने ये छोटे-छोटे पिल्लो भी बनाए हैं। और ये देखिए आपको ये कवर कैसे लगे सोफा कवर, वो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। और वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और ऐसे अगर आपने कोई बनाया है ऐसे कोई सोफा कवर या कुछ भी साड़ी में से, तो वो भी मेरे साथ शेयर करना। और हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।